आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and natural treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे मोलश्री की। बकुल भी कहते हैं, Mimusops elengi. कितने सुंदर फ्रूट्स आप इसके देख रहे होंगे। सैपोटेसी फैमिली का ये प्लांट है। सैपोटेसी फैमिली का एक फ्रूटिस प्लांट भी होता है जिसको आप चीकू कहते हैं। चीकू की फैमिली का ये प्लांट है और पके हुए रेड कलर के फ्रूट्स आप देख रहे होंगे। इनके अंदर स्टोन निकलती है, गुठली निकलती है और उस गुठली से ऑयल एक्सट्रैक्ट किया जाता है। इस पके हुए फल का जो टेस्ट है वो चीकू जैसा होता है और न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर भरपूर पाए जाते हैं जो हमारी body को इम्यूनिटी देने में कार्य करते हैं। साथियों, कई बार दांतों की समस्या हो जाती है। दांतों से गम ब्लीडिंग का होना या टूथ सेंसिटिविटी का होना, पानी लगना या फिर दांतों की roots कमज़ोर हो जाती हैं जिससे दांत हिलते हैं। उनको मजबूती देने के लिए आप इस प्लांट की दातुन कर सकते हैं। दातुन करके आप अपने हिले हुए दांतों को फिर से ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसके पत्रों का डिकॉक्शन बनाकर, काढ़ा बनाकर उससे भी कुल्ला कर सकते हैं। आपके दांतों की सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और माउथ फ्रेशनेस का भी ये कार्य करता है, ओरल हाइजीनिसिटी को बढ़ाता है। इसके जो फूल होते हैं उसके फूल को सुखाकर आप रख लीजिए और उसका फ्यूम्स लेने से, उसका आप धूमन लेंगे तो अस्थमा के पेशेंट को विशेष लाभ करता है। इसके फ्लावर्स के अंदर वोलेटाइल ऑयल होता है जो शरीर के विभिन्न प्रकार के पेन, दर्द के निवारण में विशेष सहायक होता है। कई बार माइग्रेन का पेन हो जाता है तो इसके फूल से निकाला हुआ ऑयल आप उसको नस से लीजिए या फिर आप उसको गहरी गहरी श्वास भरकर सूंघिए। देखेंगे क्या कि 8 से 10 साइकिल करने के बाद आपका माइग्रेन का पेन जादुई तरीके से ठीक हो जाता है। वंडरफुल कार्य करता है। इसकी जो छाल है, stem की छाल आप देख रहे हैं, ये बुखार को उतारने के लिए, पेट के अंदर वर्म्स हो जाएं उनको दूर करने के लिए, अल्सर की कोई समस्या हो उसको दूर करने के लिए, पेट में कोई बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन है उसको दूर करने के लिए काढ़ा बनाकर आप सेवन कर सकते हैं। इस छाल की एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, मधुमेह नाशक प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, उसके निराकरण के लिए भी आप इस प्लांट को यूज़ कर सकते हैं। साथियों, इस प्लांट के अंदर कुर्सेटिन, यूर्सोलिक एसिड और विभिन्न प्रकार के पॉलीफेनोलिक कंपाउंड और फ्लेवोनाइड पाए जाते हैं जो एंटी एजिंग, एंटीऑक्सीडेंट का कार्य करते हैं। बहुत सीड के माध्यम से और कटिंग के माध्यम से इसका propagation किया जाता है। इसके अंदर पाया जाने वाला बेटुलिनिक एसिड एंटी HIV एक्टिविटी होती हैं तो वायरल डिसऑर्डर्स होते हैं तो उसमें इम्यूनिटी को बढ़ाने का एक कार्य करता है। एंटीवायरल एक्टिविटीज़ पाई जाती हैं। HIV के पेशेंट्स को भी इम्यूनिटी के एनहांस करने में विशेष सहायक होता है। इम्यूनोमोडुलेटर का भी ये प्लांट कार्य करता है। Antibacterial, anti fungal, anthelmintic, anti diabetic, anti ulcer और हार्ट को मजबूती देने वाला भी ये प्लांट है। क्या होता है, आर्टरीज़ के अंदर, वीन्स के अंदर किसी भी तरह का प्लेक फॉर्मेशन ना हो, उसको अवॉइड करने के लिए, उसको रोकने के लिए, उसके रोकथाम के लिए इस प्लांट के छाल का डिकॉक्शन पीना चाहिए। बहुत अच्छा कार्य करता है। इस प्लांट की अगर छाल ना मिले तो इसके पत्र का भी सेवन कर सकते हैं। इसके फ्रूट्स का आप कंजर्व करके रख सकते हैं। बाद में बरसात के मौसम में फ्रूट के माध्यम से फ्रूट के अंदर जो गुठली निकलती है उससे नए पौधे आप तैयार कर सकते हैं। कई बार एक्सेस ब्लीडिंग होती है, हम घबरा जाते हैं कि हमें क्या हो गया है, तो इस तरह की ब्लीडिंग को भी ये कंट्रोल करता है। कहीं चोट लग जाए, घाव हो जाए, रक्त का प्रवाह कंट्रोल ना हो रहा हो तो इस पत्र की पुलटिस बनाकर लगा दीजिए और इसका रस घाव पे टपका दीजिए, आप डाल दीजिए। धीरे धीरे देखेंगे कि घाव से बहने वाला रक्त रुक जाता है। ये ब्लड को रोकने वाला भी होता है। इसके अंदर एस्ट्रिंजेंट एक्टिविटी भी होती है जो हमारे ब्लड वेसिकल्स को कंस्ट्रिक्ट करके ब्लड के बहाव को रोकता है। अपने मित्रों, साथियों, सखाओं के साथ ये जानकारी साझा कीजिए। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए। आप सभी को धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।